जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का संपूर्ण जीके जीएस चैनल पर। साथियों, अभी के क्लास में हम लोग देखेंगे Daily test series जो कि Gyan bindu GS academy के द्वारा पेड कोर्सेज में कराया जाता है, मगर हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को सेम कंटेंट बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराया जाता है। और ये जो Daily test series है यह बीएससीसी के लिए तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और इसके साथ साथ आप लोग को बतला दें साथियों, ये जो है बिहार में अभी जितने भी एग्जाम्स होने वाले हैं, बिहार में सभी आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। तो आप लोग टेस्ट सीरीज के एक भी क्लासेस को मिस मत करिएगा। ये पेड कोर्सेस है, मगर फिर भी हम अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को बिल्कुल ही बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराते हैं और इसका टेलीग्राम चैनल पर फ्री में पीडीएफ भी हम प्रोवाइड कराते हैं। तो आइए आज हम लोग देखेंगे Daily test series का प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव और फोर्थ नंबर तक हम लोग ने पहले कंप्लीट कर लिया था। जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, आप लोग जाकर के पहले के सारे क्लासेस वॉच कर सकते हैं, या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाए, वहां पर प्लेलिस्ट अरेंज करके रखा गया है जिसमें टोटल एक से लेकर चार तक पहले के क्लासेस अपलोडेड हैं, आप लोग जाकर के वॉच कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव। कह रहा है पहला नंबर क्वेश्चन, कह रहा है मेंडल के अनुवांशिकता के नियमों को किसने क्रोमोसोम की गतिविधि से समझाया था? तो राइट आंसर हो जाएगा वाल्टर सटन तथा Theodor Boveri. Option number B right answer हो जाएगा। मेंडल के अनुवांशिकता के नियमों को वाल्टर सटन तथा थियोडोर बोवरी ने क्रोमोसोम की गतिविधि से समझाया था। Option number B right answer हो जाएगा। Next question, second number question, rhombic तथा एकंताक्ष गंधक हेतु संक्रमण ताप का मान कितना होता है? राइट आंसर हो जाएगा छियानवे डिग्री सेल्सियस होता है। Option number A right answer हो जाएगा। रोम्बिक तथा एकंताक्ष गंधक हेतु संक्रमण ताप का मान कितना होता है? छियानवे डिग्री सेल्सियस होता है। Next question, third number question, गतिज ऊर्जा से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। गतिज ऊर्जा से संबंधित इन दोनों कथन पर विचार करना है और बताना है कि कौन सा कथन सत्य दिया गया है। तो देखिए कह रहा है यदि वस्तु का द्रव्यमान दोगुना हो जाए तो गतिज ऊर्जा दोगुनी हो जाएगी, यह कथन सही है, सत्य दिया गया है। दूसरा नंबर, यदि वस्तु का वेग या रेखीय संवेग दुगुना हो जाए तो गतिज ऊर्जा बढ़कर चार गुना हो जाएगी। हाँ, ये भी कथन सत्य है। गतिज ऊर्जा के संदर्भ में दोनों कथन सही दिया गया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वन और टू दोनों सत्य दिया गया है। Next question, four number question, कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, यानी इन चारों में से बतलाना है कि कौन सा कथन गलत दिया गया है। तो देखिए पहला नंबर कथन कह रहा है वैसी वसा जिसमें पोमेटिक अम्ल तथा स्टीयरिक अम्ल पाए जाते हैं संतृप्त वसा कहलाती है। हाँ, ये सही है। वस, यह वसा कमरे के ताप पर ठोस होता है। हाँ, ये दोनों पॉइंट जो है पहले नंबर कथन में दोनों पॉइंट सही दिया गया है। ठीक है, दूसरा नंबर कथन देखते हैं, औलिक अम्ल युक्त वसा असंतृप्त वसा होती है, यह वसा कमरे के ताप द्रव्य होता है। हाँ, ये भी कथन सत्य है। तीसरा नंबर, अधिकांश जंतु के प्राप्त वसा संतृप्त तथा पौधे से प्राप्त वसा असंतृप्त होता है। हाँ, ये भी कथन सत्य है। तो पूछ रहा था कौन सा गलत है, तो चौथा ही होना चाहिए। कह रहा है चौथा नंबर कथन, असंतृप्त वसा स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं तथा संतृप्त वसा स्वास्थ्य के लिए उत्तम होते हैं। तो देखिए ये एकदम विपरीत दिया गया है, उल्टा दिया गया है, इसलिए ये कथन गलत है। ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर जो है गलत दिया गया है और कह रहा था सत्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर फोर ही सत्य नहीं है, option number four right answer हो जाएगा। Next question five number question कह रहा है गठिया रोग के निदान हेतु निम्नलिखित में से किस रेडियो एक्टिव औषधि का उपयोग किया जाता है। सही आंसर हो जाएगा, देखिए किसका उपयोग किया जाता है, तो होल्मियम एक सौ छियासठ हो जाएगा, होल्मियम एक सौ छियासठ, option number C right answer हो जाएगा। गठिया रोग के निदान हेतु निम्नलिखित में से किस रेडियो एक्टिव औषधि का उपयोग किया जाता है, तो होलियम एक सौ छियासठ का औषधि का उपयोग किया जाता है। Option number C right answer हो जाएगा। और इसके साथ साथ आप लोग याद रखिएगा हमारे भाइयों कि हड्डी के जोड़ों पर, हड्डी के जोड़ों पर यूरिक एसिड जमा होने के कारण गठिया रोग होता है। ठीक है, हड्डी के जोड़ों पर यूरिक एसिड जमा होने के कारण गठिया रोग होता है, याद रखिएगा आप लोग इसको, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है पॉइंट है। Next question six number question, एक विद्युत हीटर में जब आठ एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तब उसके छोरों के बीच का विभवांतर सोलह वोल्टेज रहता है। जब उसके छोरों के बीच का विभवांतर बढ़ाकर एक सौ अस्सी वोल्टेज कर दिया जाता है तब हीटर में प्रवाहित धारा का मान क्या होगा। तो देखिए आप लोग इसको सॉल्व करिएगा तो 90 एम्पियर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसको आप लोग सॉल्व करिएगा तो। Next question seven number question कह रहा है निम्नलिखित में किस संघ के जीवों का शरीर द्विपार्श्व सममित रहता है परंतु टॉर्शन प्रक्रिया के कारण शरीर बाद में असममित हो जाता है। तो किस प्रक्रिया के कारण, आइए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए किस प्रक्रिया के कारण पूछ रहा था ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मोलस्का के कारण। Option number D right answer, Mollusca के कारण। अगर साथियों यहाँ पर आप लोग को पीडीएफ में क्वेश्चन पढ़ने में प्रॉब्लम हो रहा हो तो आप लोग टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाइए, पहले ही हम आप लोग को पीडीएफ प्रोवाइड करा चुके हैं। आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस, पहले से प्रैक्टिस सेट मारिए, फिर यहाँ से आकर के आप लोग मैच करके कॉमेंट जरूर करिए कि आप लोग का कितना सही होता है। आगे बढ़ते हैं, एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कथन वन, देखिए कथन वन दिया गया है और कथन टू दिया गया है और इसके संबंध में पूछ रहा है कि कौन सा कथन जो है सही है और कौन सा गलत है। तो देखिए पहला नंबर कथन है हम लोग का कि ऊंचाई पर वायुमंडलीय दाब घट जाता है जिससे जल 100 डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप पर उबलता है, यही कारण है कि ऊंचाई पर खाना देर से बनता है। यह कथन गलत दिया गया है, पहला नंबर कथन गलत है। दूसरा कथन, कथन टू कह रहा है प्रेशर कुकर के अंदर दाब उच्च होता है जिससे जल 100 डिग्री सेल्सियस से कम ताप पर उबलता है, इस प्रकार खाना कम समय में पक जाता है। यह भी कथन गलत है, दोनों कथन गलत दिया गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। कथन एक तथा दो दोनों जो है असत्य दिए गए हैं यानी कि गलत दिए गए हैं। Option number D right answer हो जाएगा। Next question nine number question कह रहा है निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखिए इसमें भी कथन दिया गया है और बतलाना है इस पर विचार करके कि कौन सा कथन जो है सही दिया गया है। तो कह रहा है पृथ्वी के गुरुत्व के कारण त्वरण घटता है यदि यदि हम पृथ्वी के सतह से ऊपर की ओर जाते हैं। तो देखिए पहला नंबर कथन सत्य दिया गया है। दूसरा नंबर कह रहा है हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं। तो देखिए ये कथन गलत हो जाएगा। पृथ्वी के गुरुत्व के कारण त्वरण घटता है, तो देखिए पृथ्वी के गुरुत्व के कारण त्वरण जो है यहाँ पर बढ़ता है। जब हम भूमध्य जब हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जो त्वरण है वो बढ़ता है। और पूछ रहा था त्वरण घटता है क्या पूछ रहा था, तो इसीलिए दूसरा नंबर कथन गलत दिया गया है। ठीक है, तीसरा नंबर है पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ती है। तो देखिए ये कथन सत्य है, पृथ्वी के गुरुत्व के कारण त्वरण घटता है यदि पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ती है तब, सही दिया गया है। हम पृथ्वी के सतह के नीचे जाते हैं, यह भी सत्य है। तो राइट आंसर हो जाएगा देखिए वन थ्री और फोर तीनों जो है सही दिया गया है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वन थ्री और फोर सही दिया गया है और दूसरा नंबर जो है गलत दिया गया है। इसमें त्वरण बढ़ेगा, ठीक है, त्वरण घटेगा नहीं, इसमें त्वरण बढ़ेगा। Next question ten number question, निम्नलिखित में कौन सी मछली है? निम्नलिखित में कौन सी मछली है? तो देखिए डॉगफिश जो है यह एक मछली है, option number A right answer हो जाएगा। Next question eleven number question कह रहा है मानव के जठर में प्रोटीन पाचन के लिए उत्तरदायी अनुकूलतम परिवेश है। तो सही आंसर हो जाएगा अम्लीय परिवेश है, option number B right answer. मानव के जठर में प्रोटीन पाचन के लिए उत्तरदायी अनुकूलतम परिवेश है तो अम्लीय है, option number B right answer. Next question twelve number question कह रहा है किसी धातु से बनाई गई मिश्र धातु को हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बों में पुर्जों के काम के लिए लिया जाता है। तो देखिए किस धातु का पूछ रहा था, तो एल्यूमिनियम हो जाएगा, option number C right answer aluminium. Aluminium धातु से बनाई गई मिश्र धातु को हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बों में पुर्जों के काम के लिए लिया जाता है, option number C right answer हो जाएगा aluminium. Next question thirty number question, किसी विद्युत परिपथ में किसी निश्चित समय टी में व्यय की गई विद्युत ऊर्जा का मान जूल में होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा देखिए पीटी भी हो जाएगा, वीआईटी भी हो जाएगा और आई का स्क्वायर आईटी भी हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। Next question forty number question, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है एटीपी। तो सबसे पहले आप लोग एटीपी का फुल फॉर्म जान जाइए, एडेनोसाइन होता है। क्या होता है? Adenosine, A four adenosine triphosphate होता है। क्या होता है? एडेनोसाइन ट्राईफॉस्फेट, इसका फुल फॉर्म होता है एटीपी का। देखिए तो अब इसको पढ़िए, एटीपी समस्त जैव कोशिकाओं में रासायनिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। हाँ सही है, बात है, सही है। सेकंड नंबर कथन है एटीपी का उत्पादन जैव कोशिकाओं में ही होता है, जिसके कारण एटीपी को जैव ऊर्जा भी कहते हैं। हाँ ये भी कथन सत्य दिया गया है। आगे बढ़िए, देखिए तीसरा नंबर कथन कह रहा है एटीपी के उत्पादन के लिए कोशिका मुख्यतः ग्लूकोज को प्रयोग करती है, इसलिए ग्लूकोज को कोशिकीय ईंधन भी कहते हैं। हाँ ये भी सत्य दिया गया है। तो राइट आंसर जगह कह रहा है कौन सा कथन सही है, तो option number D right answer जगह वन टू और थ्री तीनों कथन जो है तीनों कथन सही दिए गए हैं। Next question fifty number question, कह रहा है फोटो इलेक्ट्रॉन तभी प्राप्त होते हैं जब आपतित किरण की कंपनावृत्ति एक निश्चित विशिष्ट मान से अधिक होता है। इस निश्चित विशिष्ट मान को क्या कहते हैं? तो देखिए इस निश्चित विशिष्ट मान को क्या कहते हैं, तो हो जाएगा थ्रेशोल्ड कंपनावृत्ति हो जाएगा, थ्रेशोल्ड कंपनावृत्ति। देखिए दो बार दे दिया गया है, इसको काट दीजिए, थ्रेशोल्ड कंपनावृत्ति होगा। Option number A right answer हो जाएगा। Next question sixty number question करा है विरामावस्था से एक व्यक्ति अपनी साइकिल चलाना शुरू करता है और 30 सेकंड में 6 मीटर पर सेकंड का वेग प्राप्त करता है। उसके बाद वह ब्रेक लगाता है कि साइकिल का वेग अगले 5 सेकंड में कम होकर 4 मीटर पर सेकंड हो जाता है। दोनों स्थितियों में साइकिल के त्वरण का योग कितना होगा? तो देखिए दोनों स्थितियों में साइकिल के त्वरण का जो वेग हो जाएगा 0.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 70 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। और उसके बाद बतलाना है कि कौन सा कथन सही है। तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा, कह रहा है पहला नंबर कथन कि भारत उन्नीस सौ बिरासी में रामसर समझौते का सदस्य बना। हाँ ये कथन सत्य है। दूसरा नंबर कथन, नवंबर 2022 तक भारत के 75 स्थलों को रामसर अभिसमय के तहत अंतर्राष्ट्रीय आर्द्र भूमि के रूप में शामिल कर लिया गया है। तो हाँ दूसरा नंबर भी कथन जो है सही दिया गया है। फिर देखिए तीसरा नंबर कह रहा है कि सर्वाधिक आर्द्र भूमि क्षेत्रफल वाला राज्य पश्चिम बंगाल है। देखिए यही गलत है, पश्चिम बंगाल थोड़ी है, पश्चिम बंगाल नहीं गुजरात है। सर्वाधिक आर्द्र भूमि क्षेत्रफल वाला राज्य जो है गुजरात है। ये तीसरा नंबर कथन गलत है। तो क्या कह रहा है, कौन सा कथन सही है? तो केवल पहला और दूसरा दोनों जो है सही दिया गया था, यानी right answer option number B one और टू सही दिया गया है। Next question eighty number question, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सामान्य स्थितियों में किसी स्वस्थ व्यक्ति के मूत्र में कभी उत्सर्जित नहीं होता है? राइट आंसर हो जाएगा अमीनो अम्ल। Option number C right answer amino अम्ल। अमीनो अम्ल पदार्थ सामान्य स्थितियों में किसी स्वस्थ व्यक्ति के मूत्र में कभी उत्सर्जित नहीं होता है। Option number C right answer amino अम्ल। Next question 90 number question, sulphur dioxide रंगीन पदार्थों का विरंजन किस प्रक्रिया के द्वारा करती है? सही आंसर हो जाएगा देखिए अपचयन प्रक्रिया के द्वारा करती है। Option number D right answer हो जाएगा अपचयन यानी कि रिडक्शन, अपचयन यानी कि रिडक्शन, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड रंगीन पदार्थ का विरंजन किस प्रक्रिया के द्वारा करती है? तो अपचयन प्रक्रिया प्रक्रिया के द्वारा करती है। Option number D right answer. Next question twenty number question, यदि किसी दर्पण के आगे कितनी भी दूरी पर खड़ा रहने पर प्रतिबिंब सीधा दिखाई देता है तो वह दर्पण किस प्रकार का होगा? तो देखिए वह दर्पण जो है समतल या फिर उत्तल प्रकार का होगा। Option number A right answer हो जाएगा। यदि किसी दर्पण के आगे कितनी भी दूरी पर खड़ा रहने पर प्रतिबिंब सीधा दिखाई देता है तो वह दर्पण समतल या फिर उत्तल प्रकार का होगा। Option number A right answer. Next question twenty one number question, कह रहा है निम्नलिखित में से किस युग्म की बीमारियों का कारण विषाणु है? किस युग्म की बीमारियों का जो कारण है वह विषाणु है। तो आइए देखा जाए ऑप्शन क्या कह रहा है 21 का, किस युग्म का हो जाएगा ना, तो विषाणु पूछ रहा था। देखिए तो विषाणु पोलियो और ब्लड फ्लू के फ्लू हो जाएगा, ठीक है। Option number two right answer हो जाएगा पोलियो और ब्लड फ्लू। फिर से एक बार क्वेश्चन देख लीजिए क्या कह रहा था। देखिए कह रहा था निम्नलिखित में से किस युग्म की बीमारियों का कारण विषाणु है? तो कौन से बीमारियों का कारण विषाणु है? तो सही आंसर पोलियो और ब्लड फ्लू का जो कारण है वह विषाणु के कारण होता है। Option number B right answer हो जाएगा। Next question twenty two number question. साथियों अगर सेशन अच्छा लग रहा है, आप लोग के लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों मित्रों के पास, और टेलीग्राम से जरूर जुड़िएगा ताकि आप लोग इसका पीडीएफ लेकर के एक बार खुद से जरूर प्रैक्टिस सेट करिएगा। देखिए यहाँ पर क्लास करिए मगर सेल्फ स्टडी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होता है, ठीक है, बहुत ही अच्छा रहता है सेल्फ स्टडी। सेल्फ स्टडी पर आप लोग ज़्यादा फोकस करिएगा। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, वयस्क व्यक्ति के मुख्य गुहा में किस प्रकार के दांतों की संख्या सर्वाधिक होती है? किस प्रकार की दांतों की संख्या सर्वाधिक होती है? तो देखिए सर्वाधिक होती है मोलर प्रकार की दांतें। Option number D right answer हो जाएगा। वयस्क व्यक्ति के मुख्य गुहा में मोलर प्रकार की दांतों की संख्या जो है सर्वाधिक होती है। और देखिए यहाँ पर सर्वाधिक पूछ दिया तो मोलर हो गया, और कम पूछ दे, सबसे कम पूछ दे तो याद रखिएगा केनिन का होता है, केनिन जो है सबसे कम होता है। Next question twenty three number question, सभी चुंबकीय पदार्थ अपना चुंबकीय गुण कम करते हैं जब वे, तो देखिए जब वे बहुत ज्यादा गर्म होते हैं, ठीक है, सभी चुंबकीय पदार्थ अपना चुंबकीय गुण कम करते हैं जब वे बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं, या फिर आप लोग याद रखिएगा, या फिर उसको बहुत बार पीटा जाए ना तो किसी भी चुंबकीय पदार्थ का जो शक्ति होता है, एब्जॉर्ब करने का पावर होता है, वो खत्म हो जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं। Next question twenty four number question, कई प्रतिरोपित पौधे जैसे प्याज का पौधा इसीलिए नहीं बढ़ते हैं क्योंकि, तो देखिए इसलिए नहीं बढ़ते हैं क्योंकि प्रतिरोपण के दौरान अधिकांश मूल रोम नष्ट हो जाते हैं। मूल रोम यानी आप लोग समझे, जैसे कि देखिए ये जैसे नीचे जड़ सीधे जाता है ना, तो जड़ में जो साइड में छोटे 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 होते हैं ना, छोटे छोटे जो निकले हुए रहते हैं उसी को कहा जाता है, ठीक है, उसी को कहा जाता है अधिकांश मूल रोम, ठीक है, मूल रोम उसी को कहा जाता है। तो ये अगर नष्ट हो जाता है ना, आप लोग देखे होंगे आलू वगैरह का जो पौधा होता है उसको उखाड़िएगा तो जड़ से साइड से छोटे छोटे बने रहते हैं, ठीक है। तो ये जो है ना, ये अगर नहीं रहेंगे ना तो उसके बाद आप लोग अगर जड़ के साथ पौधा लगाइए कभी ना, तो कभी भी वो पौधा आगे ग्रो नहीं करेगा, ठीक है। तो इसी के लिए पूछ रहा था, तो राइट आंसर हो जाएगा प्रतिरोपण के दौरान अधिकांश मूल रोम जो है, यही मूल रोम नष्ट हो जाते हैं, तो पेड़ जो है नहीं बढ़ पाता है। Next question twenty five number question, करा है फॉर्माइका, देखिए तो फॉर्माइका या फिर सनमाइका, सनमाइका जैसे आप लोग देखे होंगे गेट के आगे जो डिजाइन साटा जाता है ना, फेविक्विक से साटा जाता है, जिससे गेट का खूबसूरती बढ़ जाता है, या फिर टेबल के ऊपर भी बिछाया जाता है, उसको साटा जाता है तो टेबल का खूबसूरती बढ़ जाता है। तो फॉर्माइका सनमाइका एक ही है, आप लोग इसमें कंफ्यूज मत हो गया, ठीक है। फॉर्माइका जो पलंग, टेबल, कुर्सी आदि की लकड़ी पर साटा जाता है, जो बतला है वही है, ठीक है, जिससे इसका सौंदर्य बढ़ जाता है। यह फॉर्माइका है, तो देखिए यह फॉर्माइका यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड प्लास्टिक का है। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 26 नंबर क्वेश्चन, दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा निर्भर करती है। तो देखिए दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की जो दिशा है निर्भर करती है, उनके अपने अपने तापमान पर निर्भर करती है। Option number C right answer हो जाएगा, उनके अपने अपने तापमान पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर क्वेश्चन, निम्न में कौन सा कथन सही है? निम्न में कौन सा कथन जो है सही दिया गया है? तो देखिए कह रहा है क्लोरोफिल और प्रकाश संश्लेषण इकाई तथा हरित लवक को प्रकाश संस, प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं। हाँ, पहला नंबर कथन सत्य दिया गया है। दूसरा नंबर, क्लोरोफिल के बिना भी जीव स्वपोषी जीवन भी जी सकते हैं। हाँ, ये भी सही है, क्लोरोफिल के बिना भी, क्लोरोफिल के बिना भी जीव स्वपोषी जीवन जी सका, जिया जा सकता है, सही दिया गया है। दूसरा नंबर भी कथन सत्य है। तीसरा कह रहा है अमीबा तथा पैरामीशियम स्वपोषी जीव है। तो देखिए ये कथन गलत दिया गया है। चौथा नंबर, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में वातावरण में CO2 का निकास होता है। देखिए ये भी कथन गलत है। राइट आंसर देखिए पहला और दूसरा यहाँ पर सही दिया गया है, तो यहाँ पर तो कूट नहीं दिया गया है यार। देखिए यहाँ पर कूट नहीं दिया गया है, ऑप्शन में थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पर कूट देना चाहिए था, कूट देकर के तब लिखना चाहिए था, मगर यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा ए और बी दोनों सही दिया गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या जल से हल्का होता है? तो देखिए जल से हल्का पूछ रहा है क्या होता है, तो जल से हल्का सोडियम होता है, याद रखिएगा। Option number B right answer, जल से हल्का सोडियम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 29 नंबर क्वेश्चन, 150 मीटर पर सेकंड के वेग से चलती हुई 10 ग्राम द्रव्यमान की गोली एक लकड़ी के टुकड़े, एक लकड़ी के गुटके, गुटके जो होते हैं ना छोटे छोटे गुटके में प्रवेश करने के 0.03 सेकंड के बाद रुक जाती है, तो गोली लकड़ी को कितनी दूर तक भेदेगी? तो आप लोग इसको सॉल्व करिएगा तो इसका सही आंसर जाएगा गोली जो है लकड़ी को 0.25 की मीटर की दूरी तक भेद सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन 30 नंबर क्वेश्चन कह रहा है बायोम के अंतर्गत शामिल है, बायोम के अंतर्गत शामिल है, सही आंसर हो जाएगा। देखिए बायोम के अंतर्गत पेड़ पौधे शामिल है, जीव जंतु शामिल है, पारिस्थितिकी तंत्र, एक तरह से कह सकते हैं ना बायोम के अंतर्गत जो है पूरा पृथ्वी ही शामिल है। कोई भी चीज है, कोई भी वस्तु है, वो सारा बायोम के ही अंतर्गत शामिल है। राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, option number D right answer इनमें से सभी। Next question 31 number question, विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व हेपेटाइटिस दिवस जो है यह 28 जुलाई को मनाया जाता है। Option number A right answer. Next question 32 number question, जल में एसिटिक अम्ल के घुलने के उपरांत अभिक्रिया होगी। तो देखिए जल में एसिटिक अम्ल के घुलने के उपरांत अभिक्रिया होगी, सही आंसर हो जाएगा ऊष्माक्षेपी होगी। जल में एसिटिक अम्ल के घुलने के उपरांत अभिक्रिया जो है ऊष्माक्षेपी होगी। Option number A right answer. Next question 33 number question, glucose का कोशिका में परिवहन कर, परिवहन करना होगा ना, देखिए यहाँ पर टाइपिंग एरर है, ठीक है, आप लोग इसको थोड़ा सा सुधारिएगा, करना होगा। ग्लूकोज का कोशिका में परिवहन कराने कराने हेतु जिम्मेदार प्रोटीन अणु, देखिए यहाँ पर कराने होगा यार, करना भी नहीं होगा, कराने होगा, ठीक है, यहाँ पर टाइपिंग एरर है इसलिए प्रॉब्लम हुआ है। चलिए फिर से पढ़ते हैं 33 को, ग्लूकोज का कोशिका में परिवहन कराने हेतु जिम्मेदार प्रोटीन अणु निम्न में कौन है? तो देखिए जिम्मेदार प्रोटीन अणु जो है निम्न में कौन है, सही आंसर हो जाएगा G L U T four है। Option number B right answer हो जाएगा जी एल यू टी फोर है। Option number B right answer. Glucose का कोशिका में परिवहन कराने हेतु जिम्मेदार प्रोटीन अणु जो है जी एल यू टी फोर है। Option number B right answer. Next question 34 number question, Brunn's ग्रंथि तथा गोल्वेट कोशिका मानव के छोटी आंत के किस भाग में पाए जाते हैं? तो देखिए मानव के किस छोटी आंत में पाए जाते हैं, तो सही आंसर हो जाएगा ग्राहणी में। Option number A right answer हो जाएगा ग्राहणी, ठीक है। ब्रुन्स ग्रंथि तथा गोल्वेट कोशिका मानव के छोटी आंत के ग्राहणी भाग में पाए जाते हैं। Option number A right answer हो जाएगा ग्राहणी। Next question 35 number question, निम्नलिखित तत्वों में किस तत्व की प्रथम आयनन ऊर्जा अधिकतम है? निम्नलिखित तत्वों में किस तत्व की प्रथम आयनन ऊर्जा अधिकतम है? राइट आंसर हो जाएगा पी यानी कि फास्फोरस, ठीक है। फास्फोरस का जो है फास्फोरस तत्व, फास्फोरस तत्व की प्रथम आयनन ऊर्जा अधिकतम है। फास्फोरस तत्व की प्रथम आयनन ऊर्जा अधिकतम होती है। Option number A D right answer हो जाएगा phosphorus. Next question 36 number question, ध्वनि के वेग किस गैस से अधिकतम है? ध्वनि के वेग जो है किस गैस में अधिकतम है? तो देखिए हाइड्रोजन में अधिकतम होते हैं, हाइड्रोजन, हाँ ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, option number A right answer हो जाएगा। ध्वनि के वेग जो है हाइड्रोजन गैस में अधिकतम है, option number A right answer हो जाएगा। Next question 37 number question, यदि कोई ऐसा ग्रह हो जिसका द्रव्यमान पृथ्वी से दोगुना तथा त्रिज्या 3 गुनी हो तो उस ग्रह के सतह पर 9 केजी द्रव्यमान की वस्तु का भार क्या होगा? तो देखिए उस ग्रह की उस ग्रह की सतह पर जो है क्या हो जाएगा भार, सही आंसर हो जाएगा 19.6 N, option number B right answer. Next question 38 number question, पेसमेकर को क्या कहते हैं? पेसमेकर को क्या कहते हैं? तो देखिए यहाँ पर भी टाइपिंग एरर है यार, इतना इसमें टाइपिंग एरर रहता है ना कि क्या ही बतलाएं। देखिए पेसमेकर को जो है एसए नोड कहा जाता है। Option number A right answer हो जाएगा, पेसमेकर को एसए नोड कहते हैं। Option number A right answer. Next question thirty nine number question कह रहा है निम्नलिखित में कौन सबसे हल्की तथा उज्ज्वलनशील गैस है? तो देखिए सबसे हल्की तथा उज्ज्वलनशील गैस है, तो देखिए यहाँ पर सबसे हल्की तो आप लोग का ये हो जाएगा, मगर उज्ज्वलनशील भी पूछ रहा है तो यहाँ पर हीलियम होगा, ठीक है। Option number C right answer हो जाएगा। इन चारों में से सबसे हल्की तथा उज्ज्वलनशील गैस कौन सी हो जाएगी? हीलियम है। Option number C right answer होगा। Next question forty number question, smartphone में व्यापक रूप से उपयोग हो रहा टच स्क्रीन किस प्रकार का डिवाइस है? तो देखिए टच स्क्रीन जो है इनपुट तथा आउटपुट दोनों है, जैसे मोबाइल हो गया इनपुट आउटपुट दोनों है। Option number C right answer हो जाएगा। Next question forty one number question कह रहा है वयस्क शरीर में शुक्राणु यानी कि स्पर्म निर्माण हेतु अनुकूलतम तापमान परिसर है। तो देखिए अनुकूलतम जो तापमान परिसर कितना है, सही आंसर हो जाएगा 34 से 35 डिग्री सेल्सियस। देखिए यानी कि मनुष्य के तापमान से दो तीन, दो तीन डिग्री कम रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर 34 से 35 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, ठीक है। Option number C right answer हो जाएगा। Next question 42 number question कर रहा है 42 नंबर क्वेश्चन। साथियों अगर आप लोग को वीडियो को अभी भी लाइक नहीं किए तो प्लीज वीडियो को लाइक करके शेयर करिए अपने दोस्तों मित्रों के पास, एक ग्रुप में जरूर कर, शेयर करिए साथियों। और अगर आप लोग चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा, ताकि हमें भी आप लोगों को दिए आप लोगों की तरफ से थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके और हम आप लोगों के लिए ऐसे ही अच्छे से अच्छे प्रैक्टिस सेट डेली करवाते रहें। आगे बढ़ते हैं 42 नंबर प्रैक्टिस सेट को देखते हैं। कर रहा है 42 नंबर क्वेश्चन, देखिए कोबाल्ट की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है? तो देखिए कोबाल्ट, देखिए यहाँ पर जो है कोबाल्ट का रासायनिक सूत्र गलत है, सी ओ यहाँ पर जो है ना छोटा होता है, ठीक है, सी ओ जो है यहाँ पर छोटा होता है। कोबाल्ट की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है? तो हो जाएगा आप लोग का minus one, option number B right answer हो जाएगा minus one. Next question forty three number question कह रहा है निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो देखिए प्रतिबल का जो सही दिया गया है, विकृति, देखिए यही गलत है, विकृति जो है ना, विकृति का कोई बीमा नहीं होता है, याद रखिएगा, इसलिए यहाँ पर तो कुछ होगा ही नहीं, विकृति का कोई भी बीमा नहीं होता है, इसलिए कह रहा था कौन सा सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी सुमेलित नहीं है, option number B right answer हो जाएगा। Next question forty four number question, jet plane की गति जब ध्वनि की गति से ज्यादा होती है तो कौन सी तरंग निकलती है? तो देखिए कौन सी तरंग निकलती है, तो शॉक वेव्स निकलती है, शॉक वेव्स निकलती है। Option number C right answer हो जाएगा। जेट प्लेन की गति जब ध्वनि की गति से ज्यादा होती है तो शॉक वेव्स की तरंगें निकलती है। Option number C right answer, shock waves. Next question forty five number question, कर रहा है एक सरल सूक्ष्मदर्शी सिक्स डी क्षमता के उत्तल लेंस से बना है, इस सूक्ष्मदर्शी की अवधारणा क्षमता क्या होगी? तो देखिए इस सूक्ष्मदर्शी की अवधारणा क्षमता जो है यह क्या हो जाएगी? सही आंसर हो जाएगा इसका 2.5 होगी। Option number C right answer 2.5 होगी। एक सरल सूक्ष्मदर्शी सिक्सटी क्षमता के उत्तल लेंस से बना है, इस सूक्ष्मदर्शी की अवधारणा जो है क्षमता क्या हो जाएगी? तो 2.5 होगी। Option number C right answer. Next question 46 number question, Nikola Tesla किसके लिए प्रसिद्ध है? निकोला टेस्ला जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? सही आंसर हो जाएगा निकोला टेस्ला किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए एसी के खोजकर्ता हो जाएगा, हाँ एसी के खोजकर्ता होगा, यानी कि ऑल्टरनेटिंग करंट के लिए। Option number B right answer alternating current यानी कि एसी, ठीक है। निकोला टेस्ला किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ऑल्टरनेटिंग करंट के लिए प्रसिद्ध है। Option number B right answer हो जाएगा। Next question 47 number question, द्रव्यमान, देखिए यहाँ पर भी टाइपिंग एरर है, यहाँ पर बड़ा एम होता है, ठीक है, बड़ा एम होगा, ठीक है। द्रव्यमान एम एवं त्रिज्या आर के ठोस गोले के व्यास, व्यास के परित जड़त्व आघूर्ण होगा। तो देखिए जड़त्व आघूर्ण जो है कितना हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का two point, two by five M R square. Option number C right answer होगा two by five M R square. द्रव्यमान एम एवं त्रिज्या आर के ठोस गोले के व्यास के परित जड़त्व आघूर्ण जो है, जड़त्व आघूर्ण कितना होगा? तो two by five M R square हो जाएगा। Next question 48 number question, एक व्यक्ति 75 सेंटीमीटर से निकट की वस्तुओं को नहीं देख सकता है, ठीक है। लेंस की फोकस दूरी क्या है जिसकी आवश्यकता उसे 25 सेंटीमीटर पर रखी वस्तु को साफ-साफ दिखने के लिए होगी? तो क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा इसको 37.5 सेंटीमीटर होगा। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 49 नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट हो सकते हैं? देखिए भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए कौन से संकट हो सकते हैं? तो देखिए पहला नंबर है वैश्विक तापमान, तो हाँ ये संकट हो सकता है, वैश्विक तापमान जो है भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट हो सकता है, ये सही है। फिर से विदेशी जाति का संक्रमण, हाँ ये भी हो सकता है। आवास का विखंडन, ये भी हो सकता है। चौथा नंबर देखिए यहाँ पर फिर टाइपिंग एरर है यार, कितना टाइपिंग एरर होता है। चौथा नंबर है शाकाहार को प्रोत्साहन, तो देखिए ये जो है इसका कोई मतलब नहीं है इससे, ठीक है। भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट हो सकता है, शाकाहार को प्रोत्साहन नहीं होगा, और ये तीनों जो है हो सकता है, ठीक है। तो राइट आंसर जगह कौन सा है, कौन सा जो है सही उत्तर है? सही आंसर हो जाएगा 1 2 और 3। हम्म, देखिए ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है केवल 1 2 और 3 राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 50 नंबर क्वेश्चन, क्रायोजेनिक तकनीक का प्रयोग मुख्यतः किस क्षेत्र में किया जाता है? तो किस क्षेत्र में किया जाता है? तो देखिए रॉकेटों तथा मिसाइलों में किया जाता है। Option number A right answer. Cryogenic तकनीक का प्रयोग जो है मुख्यतः रॉकेटों तथा मिसाइलों में किया जाता है। Option number A right answer. साथियों यहाँ पर सेट नंबर हम लोग का फाइव खत्म हो गया, कंप्लीट हो गया। हर एक सेट में पचास क्वेश्चन रहते हैं, अब पचास हम लोग का यहाँ पर कंप्लीट हो गया। और चलिए, अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है, हेल्पफुल रहता है आप लोगों के लिए, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। और साथ ही साथ आप लोग को सूचना दे दें कि हमारे चैनल के माध्यम से अभी प्लेटफॉर्म पर पब्लिकेशन का दो बुक कंप्लीट करा दिया गया है बीएससी के लिए, और उसके साथ साथ अभी किरण पब्लिकेशन का बुक का तैयारी कराया जा रहा है। एडुटेरिया फाइव थाउजेंड प्लस का जो बुक निकाला गया है उसका भी तैयारी कराया जा रहा है। ज्ञान बिंदु के द्वारा जो पेड कोर्सेज बीएससी का कराया जा रहा है वो भी तैयारी कराया जा रहा है हमारे चैनल पर फ्री में। फिर से जो ये टेस्ट सीरीज है ज्ञान बिंदु का वो भी फ्री में प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो उसके साथ साथ अभी तुरंत क्लास स्टार्ट होगा दो और घटना चक्र का और प्लस में एडुटेरिया पब्लिकेशन का बीएससी के लिए दोनों बुक तुरंत ही स्टार्ट होने वाला है। तो आप लोग चैनल के साथ जुड़ जाइए सभी का लाभ उठाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। और अगर आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा।